अयोध्यावासी राम
सभी लोग गाइए।
राम राम दशरथ नंदन राम।
सीता मोहन राम,
अयोध्यावासी राम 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 दशरथ नंदन राम।
अयोध्यावासी राम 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 सीता मोहन राम।
पतित पावन जानकी जीवन सीता मोहन राम। पतित पावन
पतित पावन जानकी जीवन सीता मोहन राम।
पतित पावन जानकी जीवन सीता मोहन राम।
उनको बोलो वही साइड में रखो।
सिया राम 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 सिया राम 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 सिया राम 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 सिया राम
हरि बोल। उनको बोलो वही साइड में रखो। वो साइड में रखो, मैं ये रखूंगा। अरे यार
सिया राम
कौन बोला आपको? हाँ तो वो साइड में रखो यार, वो छोड़ो वहीं रहे। हाँ तो मैं रखूंगा ना, छेड़ क्यों रहेगा वो ऊपर का मैं लगाऊंगा एक और, उनको बोलो।
सिया राम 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 सिया राम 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 सिया राम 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 सिया राम सिया।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम। बोलो श्री राम जय राम जय जय राम। श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम सीताराम सीताराम।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय।
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय।
श्री राम जय राम जय जय राम।
श्री राम जय राम जय जय राम।
बोलो श्री राम जय राम जय जय राम।
और श्री राम जय राम जय जय।
सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम सीताराम सीताराम।
सीताराम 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 सीताराम।
सीताराम सीताराम सीताराम।
अयोध्यावासी राम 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 दशरथ नंदन राम।
श्री राम श्री राम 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 राम।
अयोध्यावासी राम अयोध्यावासी राम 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 दशरथ नंदन राम।
श्री राम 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 सीता मोहन राम।
पतित पावन जानकी जीवन सीता मोहन राम।
पतित ओ
पतित पावन जानकी जीवन,
जानकी जीवन सीता मोहन राम।
पतित पावन जानकी जीवन सीता मोहन राम।
वन जानकी जीवन सीता मोहन राम।
सिया राम राम राम, सिया राम राम राम, सिया राम राम राम, सिया राम, सिया राम,
राम ओ सीता राम राम राम, सीता राम राम राम, सीता राम राम राम, सीता राम।
सिया राम राम राम, सिया राम राम राम, सिया राम राम राम, सिया राम।
राम राम राम, सीता राम राम राम, सीता राम राम राम, सीता राम।
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम जय सीता राम,
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम जय सीता राम,
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम लक्ष्मण भक्त हनुमान।
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम लक्ष्मण हनुमान।
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम लक्ष्मण भक्त हनुमान।
जय सीता राम जय सीता राम, सीता राम लक्ष्मण हनुमान।
सियावर रामचंद्र भगवान की जय, जनक नंदन सीता महारानी की जय, सीता राम लक्ष्मण भक्त हनुमान जी महाराज की जय।
जय।
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Rama Rama.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare.
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama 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 Hare Hare. जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा जय प्रभुपदा। निताई गौर हरि बोल हरि बोल हरि बोल हरि बोल। ये दे दो
Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama Ram Ram Hare. आवाज क्यों अटक रहा है? जय श्री राम। Hare Krishna. तो आप सभी का स्वागत है इस साल 2024 के श्री राम नवमी महोत्सव के 5 दिवसीय श्री राम कथा में।
तो हमारे बीच हिज ग्रेस देवकी नंदन प्रभु हैं। देवकी नंदन प्रभु कोई इंट्रोडक्शन तो उनका नहीं लगता है, लेकिन हम जब वैष्णव के बारे में बोलते हैं तो हमारा हृदय शुद्ध होता है ना? तो प्रभु जी 1976 में इस्कॉन से जुड़े ना? बहुत कम इस रूम में होंगे जो उस समय शायद जन्मे भी होंगे। मैं पूछूंगा नहीं, फिर बोलेंगे हमारी उम्र पता लगा ली, तो इसीलिए नहीं पूछेंगे। तो प्रभुपाद जी से भी प्रभु जी का मिलना भी हुआ है, और उसके बाद जो उनकी सेवाएं चालू हुई हैं वो सिर्फ वो होता है ना, चार्ट होता है ना, वो प्रोग्रेस होता जाता है। तो प्रभु जी बॉम्बे में आए, सेवा किए, यहाँ पे टेम्पल कमांडर का रोल किए, वाइस प्रेसिडेंट का रोल किए, टेम्पल प्रेसिडेंट का रोल किए, अब जोनल सेक्रेटरी हैं। और सिर्फ बॉम्बे के नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे बिहार में, झारखंड में, राजस्थान में, वृंदावन में, बॉम्बे में, विदेशों में, मायापुर में, हर जगह जो है प्रभुपाद जी ने इतना इनको कृपा किया है प्रभु जी को कि इनका जो है वो प्रचार बढ़ता जा रहा है। प्रभुपाद जी के तीन प्रमुख मंदिर वृंदावन, जुहू और प्रभु जी तीनों में सेवा कर रहे हैं। इससे बड़ा प्रभुपाद जी की कृपा क्या हो सकती है, है? और प्रभु जी की कथाओं के बारे में हमने बहुत आस्वादन किया है। इनफैक्ट कोविड ना बून इन डिस्गाइज जैसे बोलते हैं, हाँ, ऐसे तो कोविड में बहुत सारा नुकसान हुआ काफ़ी लोगों का, लेकिन फ़ायदा भी हुआ था। तो हमने उस समय प्रभु जी के मुख से बहुत सारा राम कथा का श्रवण किया था। जो हमने अयोध्या कांड भी किया, किष्किंधा कांड भी किया, फिर एक बार पूरा सुंदर कांड लिया, और इस बार प्रभु जी ले रहे हैं अरण्य कांड। तो ये पांच दिनों में अब प्रभु जी बताएंगे कहाँ से प्रारंभ करेंगे और कहाँ तक पहुंचाएंगे, लेकिन प्रभु जी तभी बता पाएंगे जब आप सब टाइम पे आएंगे। तो साढ़े सात बजे का कथा है, तो आप लोग को सवा सात बजे आना चाहिए। हाँ, शुकदेव गोस्वामी जब आ गए थे तो ऐसा ढूंढ नहीं रहे थे कहाँ है परीक्षित महाराज, कथा सुनानी है मेरे को। तो टाइम पे आएंगे तो कम से कम डेढ़ घंटा अच्छे से कथा सुनने मिलेगा, नहीं तो एक घंटा देखिए अभी आठ बज गया है, थोड़ा कीर्तन होगा तो कथा फिर हम कम सुन पाएंगे। तो आइए हम प्रभु जी का स्वागत करते हैं एक बार Hare Krishna महामंत्र बोल के। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे।
No sound in this. Hare Krishna. Nitai पद कमल प्रभु आगे आइए।
लेकर आओ भाई कोई, हमारे वरिष्ठ भक्त हैं, उनको लाओ यहाँ पर, आगे बैठाओ, सामने रहेंगे तो अच्छा है। अरे सबको ऊपर जाना है, आज नहीं तो कल। नज़दीक रहने से भगवान कृपा ज़्यादा मिलती है। जय राधा माधव कुंज बिहारी, गोपी जन बल्लभ गिरिवरधारी, जशोदानंदन ब्रज जन रंजन, जशोदानंदन ब्रज जन रंजन, जमुना तीरा वनचारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी, जय राधा माधव कुंज बिहारी। अचिंत एक और ला दो पीछे लाल वाला। जय ओम विष्णुपाद परमहंस प्रव्राजकाचार्य सुभान ग्रेस एसी भक्ति वेदांत स्वामी श्री प्रभुपाद की जय। Achinta only know how to do it. वो लाओ। अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। रामायण कथा की जय। जय श्री राम। थोड़ा जोर से बोलो तो सब जगह बोलते हैं लोग। थोड़ा साउंड ठीक करो भाई, थोड़ा सा और साउंड दे दो बस, थोड़ा सा। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुर्निमीलितं येन तस्मै श्री गुरवे नमः।
भूतैर्महद्भिः अयिमा पुरो विभो निर्माय सेते दमुषु पुरुषं भुक्ते गुणां षोडश षोडशात्मकं सोलं कृशिष्टं भगवन् वचांसि मे। अचिंत्य नीलाम्बुज श्यामल कोमलांगम मोटा हो गया, एक एक रखो। सीता समारोपित वाम भागम, वो रखो, बाद में ये रखो, बाद में तो ठीक है। सीता समारोपित वाम भागम पाणौ महासायक चारु चापम नमामि रामं रघुवंशनाथं नमामि रामं रघुवंशनाथं नमामि रामं रघुवंशनाथं। नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामी निति नामिने। नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभो नित्या श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Hare Krishna. तो स्केजुअल जैसा कि श्रीमान चक्रवर्ती प्रभु ने आप लोगों को बताया, कल शाम को एक दोपहर में, कल दोपहर में है, लेकिन मैं चाहूंगा कि प्रत्येक दिन कथा सात बजे प्रारंभ हो जाए। हम एक बहुत बड़ा बीमारी हो गया है बुढ़ापे में कि साढ़े आठ या नौ बजे तक मैक्सिमम यदि नहीं सो पाऊँ तो ग्यारह बजे तक नींद नहीं आती, पता नहीं क्या हो गया है। एक तरह से अच्छा बीमारी है जल्दी सो जाना, early to bed and early to rise. तो मैं कथा सात से साढ़े आठ तक मैक्सिमम कहूँगा।
यही प्रतिदिन का स्केड्यूल रहेगा। तो आप लोग जल्दी आ जाना, प्रसाद तो सबके लिए है ही, और तो कोई चिंता है नहीं। और ऐसे भी Sandhya arati में दो चार लोग रहते हैं, सब तो रहता नहीं भक्तों में भी। तो साढ़े छः साढ़े छः बजे आप लोग आ जाना। शार्प सात बजे कथा प्रारंभ होगी, साढ़े नौ तक कथा, साढ़े आठ तक कथा, आधा घंटा यदि क्वेश्चन आंसर होगा, नौ बजे आप लोग खाओ और मैं चला सोने, ठीक है, यही रहेगा। जय श्री राम। तो रामायण कथा सब लोग जानते हैं, कौन नहीं जानता है यहाँ पर, सब लोग जानते हैं घर घर में, इंडिया में तो। लेकिन फिर भी इसका आनंद तब आता है जब भगवान श्री राम में भक्ति हो, हमारी शुद्धता हो। जैसे सब बच्चे देखने में बड़े अच्छे लगते हैं, बड़े प्यारे होते हैं, लेकिन जो अपना बच्चा होता है छोटा वाला, उसे ज्यादा प्यार होता है क्योंकि लगाव है। तो रामायण जानना और उसका आस्वादन करना दोनों में अंतर है। तो चलिए हम आज रामायण कथा प्रारंभ कर रहे हैं। तो ऑफ कोर्स आज इंट्रोडक्शन होगा रामायण का, उसके बाद अरण्य कांड का, और फिर कथा आरंभ करेंगे। ऐसे एक श्लोकी रामायण भी है, आप लोग जानते होंगे ना, एक श्लोक में ही पूरा रामायण हो गया है। आदौ राम तपोवनादिगमनम हत्वा मृदम कांचनम वैदेही हरणम जटायु मरणम सुग्रीव संभाषणम बाली निर्दल निर्दलन समुद्र तरणम लंकापुरी दाहनम पश्चात रावण कुंभकर्ण हननम एतद्धि श्री रामायणम। हो गया एक श्लोक में। लेकिन हमें तो पांच दिन करना है, तो हम लोग थोड़ा जाएंगे। यह जो रामायण है, जो भी भारतवर्ष के लोग हैं उनको यह रामायण, महाभारत और श्रीमद् भागवतम असली भारतीय बनाता है।
ये दोनों ग्रंथ जो हैं वो प्रकाश के पुंज हैं, जैसे सूरज और चंद्रमा। रामायण का उपमा दिया गया है सूरज के रूप में, क्योंकि सूर्य वंश में भगवान श्री राम का आविर्भाव हुआ था। और महाभारत और श्रीमद् भागवतम का उपमा दिया गया है, कृष्ण लीला का उपमा दिया गया है, वह है चंद्रमा का, क्योंकि कृष्ण सोमवंश में आए थे, यानी चंद्रवंश में आए थे। ये दोनों सूरज और चंद्रमा हैं क्या? प्रकाश के पुंज हैं, प्रकाश के स्रोत हैं। ये जीवन में प्रकाश है, ये बिजली से थोड़े प्राप्त हो रहा है, ये प्राप्त होता है सूरज और चंद्रमा से। अब दोनों के प्रकाश में अंतर है। सूर्य का प्रकाश जो होता है थोड़ा क्या कहते हैं, हिंदी शब्द नहीं मिल रहा है, प्रताड़ित करने वाला, थोड़ा दुख करने वाला। और चंद्रमा का प्रकाश जो होता है वह शीतलता प्रदान करने वाला। एक है राजेश और एक है राकेश, लेकिन ये दोनों हैं पुंज के प्रकाश। और भारत का अर्थ होता है, मैं कितने बताया हूं, भासते प्रकाशते रत इति भारत। भारत भा मतलब भासते, भासते मतलब प्रकाशते। सूर्य का नाम है भास्कर, जो प्रकाश फैलाता हो, तो जो पर, जो प्रकाश फैलाने में रत हो वह है भारत, और जो यह कार्य करता है वह है भारतीय। तो यह रामायण, महाभारत, ये जितने शास्त्र हैं ये भारत के प्राण हैं। तो जो भारतीय हैं उन लोगों को रामायण, महाभारत, गीता, भागवत का ज्ञान प्राप्त होना चाहिए, तब कहला सकते हैं भारतीय। आजकल लोग ढूंढ रहे हैं भाई हिंदू हैं तो हिंदी किसे कहते हैं, पता ही नहीं है। हम सनातनी हैं तो किसे सनातनी कहते हैं। पहले घर घर में रामायण भागवत की कथा हुआ करती थी, सब लोग जानते थे। पहले टीवी नहीं था, सिनेमा नहीं था, ये रामायण का लीला और कथा था जिसे लोग आनंद का अनुभूति करते थे। चलिए, वाल्मीकि जी ने इस रामायण की रचना की है। आज ही मैं अचिंत्य प्रभु से डिस्कशन कर रहा था कि मैं एक कंट्रोवर्शियल बात कहूंगा, लेकिन आप लोग खोज-, खोजना। जब मैं ब्रह्मचारी था आप लोगों के समान, भक्त डायरेक्टर स्पेशली और टेम्पल कमांडर, तो 5 बजे प्रसाद के बाद मैं लाइब्रेरी चला जाता था। जो आजकल अकाउंट ऑफिस है वो पहले लाइब्रेरी हुआ करता था, और मुझे पढ़ने का बहुत शौक था।
सुबह भी पढ़ता था, शाम को भी पढ़ता था। तो मैं कहीं पढ़ा था किसी पुराण में कि जो वाल्मीकि जी हैं, जिन्होंने रामायण लिखा है, वो ब्रह्मा जी के पुत्र थे और ब्रह्मा जी ने अपने पुत्रों को अलग-अलग आदेश दिया था। उन्होंने नारद जी को आदेश दिया था कि तुम भक्ति का प्रचार करो, चतुष्कुमारों को ज्ञान का प्रचार करो, और वाल्मीकि जी को उन्होंने परम पुरुषोत्तम भगवान श्री राम, जो मर्यादा पुरुषोत्तम हैं, उनके आचरण को लिखने के लिए कहे थे। वाल्मीकि रामायण के प्रारंभ में ही ये प्रसंग आता है। बाद में अब दूसरे वाल्मीकि जी जिनको नारद जी ने उद्धार किया, तो लोग कहते हैं कि उन्होंने लिखा, लेकिन ये वाल्मीकि जी जो हैं ये तो अभी आए थे, लेकिन रामायण लिखा गया था भगवान राम के यहाँ इस धराधाम पर आने से पहले, यानी सतयुग में लिखा गया था रामायण। इसका परिकल्पना हुआ था सतयुग में। हो सकता है कि वो वाल्मीकि ही अवतार थे दूसरे। एनीवे, तो मैं अचिंता प्रभु को बोला कि तुम खोजो कहाँ पर है। श्लोक भी है, बड़ा अच्छा है, प्रसंग बड़ा अच्छा है, लेकिन खोजना पड़ेगा। एनीवे, I heard that एक हमारा भक्त है विद्वान गौरांग प्रभु, वो थोड़ा कमेंट्री लिख रहा था, मैं उससे कल बात करूंगा, मैं बताओ ना, अचानक ही मुझे याद आ गया। एनीवे, वाल्मीकि जी इस भूतल पर आदि कवि हैं और रामायण उनका आदि काव्य है। जिस प्रकार से महाभारत वेद है, उसी प्रकार से रामायण भी वेद तुल्य है। भागवतम के प्रथम स्कंद के तीसरे अध्याय में वर्णन किया गया है महाभारत के विषय में, इति इतिहास पुराणम च पंचम वेद च उच्यते। यह जो इतिहास पुराण है, महाभारत है, यह पांचवां वेद है। ठीक वैसे ही वाल्मीकि जी का आदि रचना, ये जो महाकाव्य है, आदि काव्य है, यह इस धराधाम पर वेद के तुल्य है। और चूंकि जैसे वेद पाप नाशक हैं, पातक महापातक हैं, वैसे ही रामायण का एक एक अक्षर महापातक है, मतलब पापियों का उद्धार करने वाला है। एकैकम अक्षरम पुंसा महापातकनाशनम रामायणम समस्त काव्यो बीजम सना समस्त काव्यो बीजम सनातनम। तो बृहद धर्म में वर्णन किया गया है कि जो रामायण है कैसा है, बीजम काव्यम बीजम सनातनम। जितने भी काव्य हैं उनका यह बीज है, सनातन बीज है।
वास्तव में रामायण का रचना लोग कहते हैं वाल्मीकि रामायण, ये वाल्मीकि रामायण नहीं है, यह रामायण है। वाल्मीकि जिनका रचना किए हैं, लेकिन वाल्मीकि रामायण नहीं है। ये हम लोग लिखना शुरू कर दिए वाल्मीकि रामायण। भागवत को हम लोग वेदव्यास भागवत तो नहीं कहते हैं ना, श्रीमद् भागवत कहते हैं। व्यासदेव ने उसका रचना किया, लेकिन श्रीमद् भागवत कहते हैं। वैसे ही यह श्रीमद् रामायणम, यह वाल्मीकि रामायण नहीं है। तो कहते हैं एकम एकम अक्षरम पुंसा, रामायण का एक एक अक्षर, महाभारत, भागवत, इन सब का एक एक अक्षर सार गर्भित है, एक भी एक्स्ट्रा अक्षर उसमें नहीं लिखा हुआ है। जैसे हम लोग कुछ एक्स्ट्रा बोल लेते हैं, लेकिन नहीं, न तो किसी को इंप्रेस करने के लिए उन्होंने लिखा है, केवल यदि है तो पुंसा महापातक नाशनम, महा से महापापी व्यक्ति होगा, उसके पाप को नाश करने में एक एक अक्षर भी सार्थक है। रामायणम काव्य बीजम सनातनम, यह रामायण जो है ये समस्त काव्यों का सनातन बीज है। बृहद धर्म के एक तीस छियालीस में इसका वर्णन किया गया है। तो मैं महात्म बता लेता हूं, उसके बाद हम लोग कथा में जाएंगे। इति एव शृणुयाद्यस्तु श्रीरामचरितं शुभम सर्वान् कामान वाप्नोति परत्रामुत्र चोत्तमान। जो व्यक्ति इस संसार में इहलोक और परलोक में जो सुख शांति चाहता है, उनकी समस्त कामनाओं की पूर्ति हो जाती है इस रामचरितम। रामचरितम, रामचरित्र मानस नहीं है, कहते हैं इति मतलब समाप्त हो गया। एवं सुनयात, यदि कोई सुनता है, यस्तु इसको, श्री रामचरितम शुभम, भगवान श्री राम का चरित्र जो बहुत ही कल्याणप्रद है, सर्वाम कामन वापनोति, उसकी समस्त कामनाएं का पूर्ति हो जाता है, चाहे वह कामना इस संसार का हो चाहे वैकुंठ धाम का ही क्यों। त्रिसप्तकुल संयुक्त सर्व पाप विवर्जितम प्रयाति राम भवनम यत गत्वा न शोच्यते।
जो भी रामायण का पाठ करता है, जो भी रामायण सुनता है, कहते हैं त्रिसप्तकुल संयुक्त। त्रि मतलब तीन, सप्त मतलब सात, सतरी के इक्कीस, इक्कीस कुल, इक्कीस खानदान के लोग संयुक्त, सर्व पाप विवर्जित, सब प्रकार के पापों से उनकी मुक्ति हो जाती है। इक्कीस, एक व्यक्ति यदि रामायण का पाठ करता है, पढ़ता है, ये पढ़ने से नहीं, मतलब कि प्यार से, भक्ति से, दिल से, भगवान राम के प्रति फीलिंग रख कर करके वो नेचुरल होता है। यदि वह करता है तो उसका इक्कीस पीढ़ी ऊपर नीचे पाप पार हो जाता है। जिस प्रकार से प्रहलाद महाराज जब भगवान नरसिंह भगवान से मिले तो नरसिंह भगवान उनको वरदान देना चाहते थे। तो सतवें स्कंद के दसवें अध्याय के श्लोक संख्या अठारह में वर्णन किया गया है। भगवान स्वयं कहते हैं कि जो व्यक्ति तुम बात कर रहे हो अपने पिता का कि उसने बहुत बड़ा अपराध किया, अरे तुम्हारे पुण्य प्रताप से तुम्हारा इक्कीस पीढ़ी आगे सब तर गए। तो वही बात है हमारा, त्रिसप्तकुलम संयुक्त सर्व पाप वर्जितम प्रयाति राम भवनम। इक्कीस पीढ़ी का उद्धार हो जाता है। कहते हैं प्रयाति मतलब वो जाता है, कहां पर जाता है? राम भवनम, यानी वैकुंठ धाम में जाता है। यत्र गत्वा न शोच्यते, जहां जाने पर कोई चिंता नहीं है। जैसा कि भगवान गीता में कहते हैं, न तदभासयते सूर्यो न शशांको न पावक, यद गत्वा न निवर्तन्ते तद्धाम परमं मम। भगवान का वह धाम है कि जहां पर जाने पर पुनः यहां नहीं आना पड़ता है। वैसे ही प्रयाति राम भवनम, कृष्ण रूपेण जाति, जाने में कोई कष्ट नहीं होता है, भूख नहीं लगता है, प्यास नहीं लगता है, बल्कि वैकुंठ के पार्षद पुष्पक विमान लेकर के आते हैं, टिकट भी नहीं डाल खरीदना पड़ेगा, सिक्योरिटी चेक नहीं है, कुछ भी नहीं है, सीधे बैठ जाओ। ये प्रयाति प्रकृष्ण रूपेण जाति, जाते समय बड़ा स्मूथली जाते हैं। आज हम आ रहे थे भुवनेश्वर से, तो एक पॉइंट ऐसा आया कि हमारा फ्लाइट ऊपर नीचे आ रहा था, क्या हार्ट अटैक हो जाएगा, ऐसे ऊपर नीचे आ रहा था क्योंकि वेदर खराब था।
तो उसे प्रयाति नहीं कह सकते हैं। प्रयाति मतलब जा रहा है अच्छा तरह से, कोई तकलीफ नहीं है। प्रयाति राम भवनम, भगवान श्री राम के भवन यानी वैकुंठ में जाता है। यत्र यत्र गत्वा न सोचते, जहां जाने पर कोई चिंता नहीं है, उसका नाम है वैकुंठ। वै मतलब जहां न हो, कुंठ मतलब चिंता, जहां किसी प्रकार का चिंता न हो वह है वैकुंठ। और यह जो जगह है यहाँ पर चिंता के ऊपर चिंता लगा रहता है। ऐसा कभी कभी चिंता होगी तो रात को नींद भी नहीं आता है, सबको इसका परिचय है, राइट। स्लीपिंग पिल लेना पड़ता है कभी कभी, लेकिन वहां पर निताई कोई चिंता नहीं है, जल्दी चलते हैं, टिकट बुक करा लेते हैं बराबर और अच्छी तरह से जाएंगे। कथा रावणस्यापि नित्यं भवति यद गृहे तद गृहं तीर्थरूपं हि दुष्टानां पापनाशनम। कहते हैं कथा राम रावण रामायण यस्यापि नित्यं भवति यद गृहे, जिसके घर में प्रत्येक दिन रामायण की कथा होती है, तदगृहम तीर्थम रूपम, उसका घर कैसा हो जाता है? तीर्थ के समान होता है। तीर्थ मतलब जो तारने वाला हो। कहते हैं हम तीर्थाश्रम जा रहे हैं कि वो तारने वाला है, तरंती सर्वई जना, सबको जो तारने वाला है वह है तीर्थ। तदगृहम तीर्थम रूपम, और ही मतलब निश्चय ही, इसमें कोई दो राय नहीं है। यह है विधिलिंग, ही विधिलिंग है, इसमें कोई अटबट नहीं है। कहते हैं ही दुष्टानाम पापनाशनम, कितना भी बड़ा से पापी दुष्ट या पापी क्यों न हो, उसका पाप नष्ट हो जाता है रामायण का कथा सुनने में। और इसी क्रम में आप लोगों को मैं सुदास या सोमदत्त का कथा मैं आप लोगों को सुनाऊंगा आगे। दुर्लभ दुर्लभम एवं कथा लोके श्रीमद रामायण उद्भवा कोटि जन्म समुत्थेन पुण्येन एव तु लभ्यते। सबको रामायण कथा प्राप्त नहीं है। जो लोग रामायण कथा सुनते हैं वो सौभाग्यशाली हैं, दुर्लभ लोग ही हैं जो सुनते हैं, उनसे भी दुर्लभ वे हैं जो उसे समझते हैं, और उनसे भी दुर्लभ वे हैं जो अपने जीवन को भगवान श्री राम के चरणों में न्यौछावर कर देते हैं। जैसा कि भगवान गीता में कहते हैं, मनुष्याणाम सहस्रेषु कश्चित् ददति सिद्धये यत्तापि सिद्धानाम कश्चिन माम वेत्ति तत्वतः।
हजार हजार मनुष्यों में से कोई व्यक्ति जिज्ञासा करता है, उन जिज्ञासुओं में से कोई कोई व्यक्ति भगवान में रुचि उत्पन्न करता है और उनमें से कोई कोई होता है बिरला व्यक्ति जो भगवान को तत्व से जानता है। ठीक वैसे ही कहते हैं यहाँ पर दुर्लभम एव, ये भी विधिलिंग है, निश्चय ही दुर्लभम एव कथा लोके, जहां पर भी जिस स्थान पर यह दुर्लभ कथा होता हो वहां पर उस घर में उस जगह कोटि जन्म समुत्थेन पुण्य एव तु लभ्यते, कोटि कोटि जन्मों के शुभ कार्य से जो पुण्य प्राप्त नहीं होता है उससे भी कहीं ज्यादा पुण्य प्राप्त होता है रामायण कथा सुनने से। यह बहुत ही दुर्लभ है। करोड़ों जन्मों के पुण्य से ये रामायण कथा सुनने को पुण्य प्राप्त होता है। श्रुताम वदताम चैव कथा पाप विनाशिनी, जो कथा कहता है और जो सुनता है, सुनताम जो सुनता है, वदताम जो कहता है, च एव या जिसमें प्रश्न भी हो जाता है, च मतलब प्रश्न हो जाता है, या जो बाहर बैठकर भी सुनता है, सुनना कुछ यहाँ सुनते हैं, कुछ बाहर लोग सुनते हैं, कुछ ऑनलाइन भी सुनते होंगे, हैं? तो च मतलब और सब लोग जो सामने हैं वो तो हैं ही, और च मतलब और सब लोग। तो श्रोताम वदताम च एव निश्चय ही कथा पाप विनाशिनी, यह रामायण की जो कथा है समस्त पापों को नाश ही नहीं करती है, कहते विनाशिनी विकृष्ण रूपेण नष्टति, हमेशा से खत्म हो जाए। जिस प्रकार से भागवतम के सतवें स्कंद में उदाहरण दिया गया है कि कभी-कभी कोई व्यक्ति पाप करता है तो पाप कर करके प्रायश्चित करता है, गंगा स्नान किया, दान दिया, ये काम किया, वो काम किया, तो प्रायश्चित से वो पाप तो खत्म हो गया, लेकिन पाप का जो जड़ है वो खत्म नहीं होगा। जैसे कभी-कभी जंगल में आग लग जाता है, आप लोग देखा ना आग लगे हुए जंगल में, लगता है आग ना, अरे हाँ या ना बोलो ना, नहीं हो तो देख कर लाओ लोना लोना तो कहीं जा करके, अमेरिका में आजकल बहुत लग रहा है। और फिर वर्षा हो जाता है, नहीं आग लगता है, सब कुछ जल जाता है, कुछ भी नहीं रहता है। और वर्षा होता है तो फिर सब हरा भरा हो जाता है। तो आग लगा, ऊपर का जल गया, लेकिन उसका बीज जो है वो नीचे पड़ा हुआ है, और जो वर्षा हुआ आ गया।
तो प्रायश्चित से सब जल जाए, खत्म हो जाएगा, लेकिन बीज अंदर रहेगा। लेकिन हरिनाम या हरि कथा सुनने से कहते हैं पाप विनाशिनी, वो पाप का जो मूल है उसको विनष्ट करता है। न रहे बांस न बाजे बांसुरी। सबसे अच्छा तरीका है भगवान का नाम, Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। तो भगवान का नाम, भगवान का कथा, यह सब पाप विनाशनी है। भगवान के नाम के लिए कहा गया है वर्तमानम च यत् पापम यत् भूतम यत् भविष्यति। जो कोई वर्तमान में पाप किया हो, वर्तमानम च यत् पापम यद भूतम यद भविष्यति, जो भूत में हुआ हुआ होगा या भविष्यति जो भविष्य में हो गया, सर्वै निर्दहति, इन सब पापों को निर्दहति, निकृष्ट रूपेण से जला करके राख कर देता है। क्या? गोविंद नील कीर्तनम, भगवान गोविंद के नाम का संकीर्तन। तो भगवान का नाम, भगवान का कथा, ये सब पाप विनाशनी है। और पाप जो है वो दुख का जड़ है, और पुण्य जो है सुख का जड़ है, और भक्ति जो है वो आनंद का जड़ है। अब डिसाइड हमें करना है कि हमें दुख भोगना है कि सुख भोगना है कि आनंद में रहना है। दुख में तो सब लोग जानते हैं, परिचय है ना दुख का सब लोगों को। सुख का परिचय है किसी को? हाथ उठाओ तो कौन सुखी है? कोई सुखी है? किसी को अभी तक परिचय नहीं है, लेकिन हम नाम लेते हैं सुख चाहिए, सुख चाहिए। तो दुख और सुख दोनों टेम्पररी हैं, लेकिन आनंद परमानेंट है। तो संसार में हम लोग चाहते हैं आनंद, और आनंद देता है भगवत कथा, भगवत नाम। जैसा कि चैतन्य महाप्रभु शिक्षाष्टक में कहते हैं, आनंदम बुद्धिवर्धनम प्रतिपदम पूर्णामृत स्वादनम सर्वात्म सपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। तो आनंद का अनुभूति चणचण होती है श्री कृष्ण संकीर्तन से। तो यह है रामायण। महात्म्य एक बड़ी सुंदर कथा है कि एक बार चतुष्कुमार लोग भगवती गंगा, जिनको सीता भी कहा जाता है, वहां स्नान कर करके ध्यान मग्न थे, बैठे हुए थे। तो नारद जी उधर से आए और नारद जी से और चतुष्कुमारों से वहां पर वार्तालाप होने लगा। दोनों लोग का एक ही मन दशा था। जो साधु होते हैं वो ढूंढते हैं, ढूंढ कर जाते हैं कि कौन सबसे बड़ा पापी है। चैतन्य महाप्रभु नित्यानंद प्रभु और हरिदास को बोले कि जाकर के हरिनाम का प्रचार करो। वो लोग ढूंढ रहे थे कौन कौन पापी है और पहुंच गए जगाई मधाई के पास। तो जो शुद्ध भक्त होते हैं, नारद चतुर्थ कुमार प्रभुपाद जैसे, वो ढूंढ ढूंढ कर करके प्रभुपाद चले गए हिपियों के बीच में। तो ढूंढते हैं क्योंकि जो जितना पापी है वो उतना दुखी है, और भक्त लोग किसी के दुख को देख नहीं सकते हैं। आप लोग गुजराती जानते ही होंगे, वैष्णव जन तो तेने कहिए जो पीर पड़ायो जानी रे, और संस्कृत में कहो तो पर दुख दुखी। तो जितना भी रामायण कथा हुआ है, भागवत कथा हुआ है, गीता हुआ है, ये सब दुखियों को उद्धार करने के लिए। अर्जुन बड़े दुखी थे बेचारे कि मैं मारूं इन लोगों को कि संन्यास लूं, समझ में नहीं आ रहा है, पागल हो रहे थे। तो भगवान उनको सुनाया गीता का। परीक्षित महाराज का पहला प्रश्न था कि म्रियमाण व्यक्ति को क्या करना चाहिए, मरने वालों को क्या करना चाहिए। या कोई माई का लाल है जो मरने वाला नहीं है? सबके लिए है, अपने लिए नहीं कर रहे थे, हम लोगों के लिए। वैसे ही रामायण, वैसे ही महाभारत, सब कुछ। तो भक्त लोग जो हैं वो यही सोचते थे। नारद जी से चतुर चतुर्थ कुमारों ने पूछा कि कलयुग बड़ा घरघोर आने वाला है, उसके लिए आपके मन में क्या उपाय है, कुछ आपने सोचा है, कुछ कैसे उद्धार हो सकता है? तो वहां पर नारद जी रामायण कथा प्रारंभ किए। सतयुग का बात है। वहां पर रामायण कथा नारद जी प्रारंभ किए चतुष्कुमारों को बताते हुए, और उसी क्रम में उन्होंने इस पाप नाशनी रामायण का महात्म बताते हुए कहते हैं, गौतमं शापतः प्राप्तः सुदासो राक्षसी तनुं रामायणं प्रमा प्रमाएण विमुक्ति प्राप्तवान वान्वसौ। तो एक कथा सुनाते हैं कि एक समय का बात है, एक बहुत प्रखान विद्वान ब्राह्मण थे जिनका नाम था सोमदत्त या सुदास, दोनों नाम था। वे भगवान शिव के प्रखान भक्त थे, बहुत बड़े भक्त थे, और वे भक्ति प्राप्त किए थे अपने गुरु जिनका नाम था गौतम मुनि। गौतम जी से वे भक्ति प्राप्त किए थे, बड़े प्रखान विद्वान थे। तो एक दिन स्नान इत्यादि कर कर करके भगवान शिव के ध्यान में बैठे हुए थे, लगे हुए थे भगवान शिव के ध्यान में, और भगवान शिव के पूजा कर रहे थे।
तो उस समय उनके गुरुजी वहां पर आ गए, तो उनके श्राप से प्राप्त हुआ, कहते हैं आस्ते कृत जुगे विप्रो धर्म कर्म विशारद सोमदत्त इति ख्यातो नामना धर्म परायण। आस्ते कृत कृत जुगे, सतयुग का बात है, सतयुग में ये ब्राह्मण थे जिन जो कि धर्म कर्म विशारद थे, उनका नाम था सोमदत्त और बहुत बड़े धर्म परायण थे। उस समय जब उनके गुरु जी आए तो कहते हैं सतु शांतो महाबुद्धि गौतमम तेजसा निधि शास्त्रो शास्त्रोदितानि कर्माणि करोति सम्मुदम जजौ। तो गौतम जी आए तो, तो ध्यान में लगे हुए थे। गौतम जी अपने गुरु को प्रणाम राम नहीं, अपने गुरु को सोमदत्त प्रणाम नहीं किए गौतम जी को। शिष्य का कर्तव्य है कि कोई भी वैष्णव आए, भक्त का कर्तव्य है कोई वैष्णव आए इस समक्ष में, श्रेष्ठ वैष्णव है, चाहे गुरु हो चाहे कोई हो, हमें उसे सादर प्रणाम करना चाहिए, उसका सम्मान करना चाहिए। वैष्णवों की महिमा बहुत बड़ी है। भागवतम में वर्णन किया गया है कि यदि वैष्णव आ जाए, आप आरती करते हो तो आरती छोड़ दो और वैष्णव का पहले सम्मान करो। भगवान स्वयं कहते हैं सती से कि सबसे श्रेष्ठ जो है पूजनीय, उसमें से है वह वैष्णव है। कैसे है? आराधना नामपि सर्वेषां विष्णु आराधनम परा। जितना भी पूजा पाठ करते हैं, समस्त पूजा पाठों में आराधना नापि सर्वेषां, जितनी भी आराधना है, विष्णु आराधनम परम, भगवान विष्णु का आराधना सबसे श्रेष्ठ है। और उससे भी श्रेष्ठ क्या है? तो तदीयानाम समार्चनम, उससे भी श्रेष्ठ है विष्णु के भक्त तदीया नाम, जो अपने नाम के साथ में भगवान का नाम लगा लिए, या भगवान के साथ में, जैसे चक्रवर्ती, नहीं चक्रवर्ती दास नहीं, इनडायरेक्ट हो गया, किसका डायरेक्ट नाम है? कृष्णदास, रामदास, मनमोहन दास, जो भी है, जो भगवान के साथ में, देवकी नंदन दास है मेरा वैसे में, जो भगवान के साथ में अपना नाम लगा लिए, नरहरि दास, डायरेक्टली, डायरेक्ट चाहे इनडायरेक्ट, भगवान से लेना देना है। तदीय नाम, तदीय मतलब उनका, उनके साथ में जो जुड़ गए, तदीय नाम समर्चनम, सम अर्चनम, सम्यक, सम्यक रूपेण अर्चनम थी समर्चनम, सम्यक रूप से उनका पूजा पाठ करो, खिलाओ पिलाओ बैठाओ प्रणाम करो इत्यादि। तो यहां पर सोमदत्त इतने ध्यान मग्न थे, प्रणाम नहीं करे अपने गुरु को। लेकिन वैष्णव लोग तो अमानिना मानदेन है, उन्हें कोई तकलीफ हुआ नहीं। वैष्णव को तकलीफ नहीं होता है।
लेकिन जो प्रणाम नहीं किया है ना उसको तकलीफ होता है। तो स, स मतलब वे यानी गौतम जी, तू मतलब निश्चय ही, शांतो महाबुद्धि। गौतम जी कैसे हैं? शांत स्वभाव के हैं, वो महाबुद्धि हैं। महाबुद्धि मतलब जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों को जानता है, वो महाबुद्धि कहलाता है। प्रभुपाद जी ने एक भक्त का नाम दिया था जो हमारे वाइस प्रेसिडेंट थे 78 में, महाबुद्धि प्रभु, अभी भी मोटे ताजे हैं, अन्य वृंदावन में रहते हैं। महाबुद्धि, हनुमान याद है? महाबुद्धि कहते थे, हाँ, 3 बार वो गाएंगे जय जगदीश जय जगदीश जय जगदीश। एनीवे, महाबुद्धि। तो महाबुद्धि वह कहलाता है जो पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर तीनों जानता है। तो गौतम मुनि कैसे थे? महाबुद्धि तेजसा निधि। गौतम शांतो महाबुद्धि तेजसा निधि, शांत स्वभाव के थे, महाबुद्धिमान थे, तेजसों यानी प्रकाश पुंज के वे निधि थे, यानी ज्ञान के वे निधि थे। शास्त्रोत्तम कर्माणि करोति समुदम जजऊ। जब उन्होंने देखा कि मेरा शिष्य जो है भगवान शिव का आराधना कर रहा है, जो कि सब लोगों को भगवान का पूजा करना चाहिए, भक्ति करना चाहिए, शास्त्रोदितीन कर्माणि करोति, तो ये समझे कि शास्त्र के अनुसार ही बेचारा काम कर रहा है, कोई बात नहीं, भगवान का पूजा कर रहा है। समुदौ जजऊ, वे तो खुश हो गए, वे कुछ नहीं बेचारे बोले। लेकिन भगवान शिव को बड़ा गुस्सा आ गया और भगवान शिव अपना असली रूप में आकर के उसको बहुत प्रताड़ित किए कि तुम मेरा भक्त कैसे बन सकता है, ये तुम्हारा गुरु सामने है, इसको तुम प्रणाम नहीं किया या सत्कार नहीं किया, ये राक्षस का तू कार्य किया, इसलिए जाओ तुम राक्षस बन जाओ। जो वैष्णवों को सम्मान नहीं करता है वह, वह राक्षसीय है। तो उन्होंने राक्षस का श्राप दे दिया कि राक्षस बन जाओ। अब तब बाद में भगवान शिव चले गए, तो हम सोमदास करे क्या, अब तो गुरुजी सामने थे, सिर पड़ा पटक दिया, कहा गुरुदेव बताइए अब मैं क्या करूं। कहा कि जाओ, अब तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, भगवान शिव का तुमको आशीर्वाद मिला है तो कुछ अच्छा ही चीज होगा इसमें, लेकिन एक समय आएगा जब तुम श्री भगवान श्री राम का महिमा सुनोगे, रामायण कथा सुनोगे, तब तुम्हारा उद्धार होगा। और इस प्रकार से गौतम जी वहां से चले गए। अब कुछ समय के बाद ही तत्क्षण उसका जो स्वरूप था वो राक्षस तुल्य हो गया।
देखते देखते उनका शरीर राक्षस के समान हो गया और उसमें राक्षस वृत्ति आ गई। जो भी सामने आया डालने लगा, चाहे शेर हो, चाहे बाघ हो, चाहे बिच्छू हो, चाहे सांप हो, चाहे मनुष्य हो, कोई भी हो। तो इस प्रकार से एक वन से दूसरे वन, तीसरे वन, सब जगह काटते पीटते मारते खाते जा रहा था। एक समय वह गंगा जी के तट पर पहुंचा और वहां पर एक प्रकांड विद्वान भक्त जिनका नाम था गर्ग जी, वे गर्ग जी वहां पर पहुंचे थे। स्नान इत्यादि कर करके वे रामायण पाठ कर रहे थे, भगवान श्री राम का पाठ कर रहे थे, भगवान का नाम ले रहे थे, अपना नाम जप कर रहे थे। तो यह राक्षस दूर से देखा, कहा आज मेरा पेट भर जाएगा। एक पहले साधु लोग थोड़ा मोटे ताजे होते थे, आजकल थोड़ा सा पतले होते हैं। एक बार कविचंद्र महाराज, यहाँ जीबीसी मीटिंग था यहीं पर, तो कविचंद्र महाराज और जय पताका महाराज दोनों आदमी डेली जुहू बीच जाते थे मॉर्निंग वॉक करने के लिए। तो एक दिन हमसे पूछे कविचंद्र महाराज कि देवकीनंदन प्रभु ये बताओ कि जय पताका महाराज और हम दोनों लोग जाते हैं जुहू बीच प्रणाम करने के लिए वॉक, वो भी गुरु हैं, मैं भी गुरु हूँ, वो भी जीबीसी है, मैं भी जीबीसी हूँ, लेकिन सब लोग उनको प्रणाम करते हैं, मेरे पास कोई आता ही नहीं है। तो मैं कहा कि महाराज के उनके मोटे ताजे हैं, आप बहुत दुबले पतले हो, तो लोग समझते हैं साधु मतलब थोड़ा। मैं भी कुछ दिन डाइटिंग किया तो सब लोग बोलते प्रभु जी अच्छा नहीं लगता, मोटा ही रहो है? साधु का मतलब मोटा। जैसे हमारा यहाँ पर क्या मैं ना रूप प्रभु, अब कहीं बढ़ जाए तो दस लोग खाना पीना कर दे देंगे उसको, महात्मा जी आ गए हैं, कुछ बोले या मत बोले, राम राम करता रहे। एनीवे, जब यह राक्षस देखा तो कहा अब तो मेरा भोजन मिल गया, और बड़े दौड़ बेग से आ रहा था। लेकिन जब सुना राम का नाम, बम खड़ा हो गया और उसकी राक्षस प्रवृत्ति खत्म हो गई। वो सुनने लगा, सुनने लगा, सुनने लगा, राम का नाम, कृष्ण का नाम सुन रहा था। फिर आया, प्रणाम किया और कहा गर्ग जी से कि मेरी नीति थी आपको खाने का, लेकिन आपके नजदीक आते ही जो आप नाम जप कर रहे हैं, राम नाम ले रहे हैं, इससे इतने हमें सुकून मिल रहा है कि मैं जल रहा था, तड़फ रहा था कि आपको खाने का मन नहीं करता है, बल्कि आपसे कुछ सुनने का मन करता है। तो कृपा करके आप हमें सुनाइए, रामायण कथा सुनाइए। ज्यों ही उनका दर्शन किया, दर्शन पवित्र करो ये तुम्हार गुण, वो पवित्र हो गया। नाम का राम सुनकर पवित्र हो गया और उसे याद आ गया, अरे मैं तो पहले ब्राह्मण था, मैं ये करता था, तुरंत याद आ गया। और तब वह प्रार्थना करने लगा, कृपा करके हमें आप सुनाइए। तब नाम का महिमा कहते हैं, यन्नाम स्मरण देव महापातक कोटि भी विमुक्त सर्व पापेभ्यो नरो याति पराम गति। हे पुत्र, मैं तुम्हें कितना नाम का महिमा बताऊं। कहते यन्नाम स्मरण स्मरण एव, जो भी कोई व्यक्ति हो, कैसा भी से कैसा भी व्यक्ति क्यों ना हो, यदि भगवान के नाम का स्मरण करता है, कैसे भी यदि वह करता हो, ज्ञानात अथवा अज्ञानात उत्तम श्लोक नाम जत, जानकर भगवान का कोई नाम ले, चाहे अनजाने भगवान का कोई नाम ले, यदि भगवान का नाम लेता है तो भगवान का नाम उसके समस्त पापों को वैसे ही जलाकर डाल कर देता है, जिस प्रकार से सूखे हुए घास में चाहे चाहे कोई बच्चा आग डाले, चाहे कोई जवान डाले, चाहे बुढ़ा डाले, आग नहीं देखता है किसने डाला, घास है जला डालेगा। वैसे भगवान का नाम जो है, कौन ले रहा है, पापी ले रहा है, पुण्यात्मा ले रहा है, कौन ले रहा है वह नहीं देखता है, जान कर ले रहा है, अनजान कर ले रहा है, कैसे भी ले रहा है, उसके पाप से उसकी मुक्ति हो ही जाएगी। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम राम राम। यन्नाम स्मरण एव महापातक कोटि भी, कोटि कोटि पाप कोई क्यों न किया हो, विमुक्त सर्व पापेभ्यो, मुक्त मतलब छुटकारा पा जाना, और विमुक्त मतलब ऐसा छुटकारा पाएगा कि फिर पाप करने का नाम ही नहीं लेगा। नरो याति पराम गति, तो पाप से मुक्त होकर के वो व्यक्ति मनुष्य परम गति को प्राप्त करता है। रामायण इति यन्नाम्न संकृतप्युच्यते यदः तदैव पाप निर्मुक्त हो विष्णु लोक सगच्छति। और जो रामायण, केवल रामायण नाम लेने से, जिसमें राम शब्द आ गया है, वह व्यक्ति सुसंस्कृत हो जाता है रामायण पढ़ने के लिए, सुनने के लिए, क्वालिफिकेशन को रामायण नाम से वह पाप से मुक्त होकर के विष्णु धाम को प्राप्त करता है। ए पंट ए पठंती सदाख्यानम भक्त्या शृण्यन्ति नरः गंगा स्नान आगच्छत गुण तेषां संजायते फल।
बार बार गंगा जी में स्नान करने से जो फल प्राप्त होता है उसे कहीं ज़्यादा फल प्राप्त होता है भक्तों के मुख से रामायण का कथा सुनकर करके। तो ऐसे रामायण महात्म्य में तो बहुत कथाएं हैं और करीब ग्यारह अध्यायों में उसका इंट्रोडक्शन दिया गया है, महात्म्य बताया गया है, लेकिन वहां हम नहीं जाएंगे। अब ये रामायण का अर्थ क्या होता है इसे हम कहते हैं। रामायण का दो अर्थ बताया गया है। रामस्य अयन इति रामायण एंड रामाय अयनम इति रामायणम। रामायण में दो शब्द है, राम और अयन। राम मतलब राम और अयन मतलब प्रस्थान, जैसे उत्तरायण, दक्षिणायन, चंद्रायन। अभी जा रहे हैं ना चंद्रायन पर, वो लगाया ना कोई जाने का आता है। अयन मतलब प्रस्थान जाना, और अयन का मतलब निवास भी होता है, घर। तो रामायण का मतलब वह स्थली, वह जगह, वह घर जिसमें राम निवास करते हो। ये राम निवास है रामायण। रामायण, राम निवास लिखते हैं ना रामायण। और दूसरा राम का प्रस्थान। तो दो शब्द है, रामस्य अयनम, राम का प्रस्थान। राम का प्रस्थान हुआ, वो कैसे हुआ? वह हुआ कैकेयी की कृपा से। और कैकेयी की कृपा ही नहीं बल्कि भगवान श्री राम के इच्छा से। मैं कमेंट्री पढ़ रहा था कि लोग कैकेयी को गाली देते हैं, अपने बच्चों का नाम कैकेयी रखते हैं, लेकिन कैकेयी के समान कोई भक्त नहीं है रामायण के पात्रों में से। तो भक्त बताए हैं, उसमें आचार्य ने लिखा है कि राम को सबसे ज्यादा प्यार कौन करती थी? तो भगवान श्री राम ने कैकेयी से मांगा। प्रभुपाद जी कहते हैं, if you love me then you follow me. ये मत को मैं आपको प्यार करता हूं, प्यार करता हूं और आदेश पालन नहीं करता हूं, तो ये क्या हो गया? हम कहते हैं प्रभुपाद जी हमारे शिक्षा गुरु हैं, और प्रभुपाद जी शिक्षा देने से उल्टा जा रहे हैं। कहने का मतलब क्या हुआ? तो you love me then follow me. तो भगवान श्री राम एक दिन बैठ करके एकांत में माता कैकेयी से कहते हैं, माते मेरी एक बड़ी इच्छा है और यह कार्य आप ही कर सकते हो, दूसरा कोई नहीं कर सकता है, क्योंकि सबसे ज्यादा आप मुझे प्यार करती हो।
तो भगवान राम ने बोला कि बताइए आप कर सकती हैं? नहीं, क्या नहीं बजा, बताओ क्या तुम्हारी इच्छा है? तुम्हारी इच्छा के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ, बोलो क्या इच्छा है बेटा। भगवान तीन बार पूछे, सही बात कह रही हो ना, कहीं पलटोगे नहीं ना? अरे बात क्या है बताओ ना। तो भगवान राम ने पूरा बात कैकेयी से बताया कि देखो हे माता, मैं वनवास जाना चाहता हूं चौदह साल के लिए। आपको महाराज दशरथ ने जो वर दिया है देवासुर ग्राम के समय, तो आप उस दोनों वर का अभी प्रयोग करना। जब मेरे राज्याभिषेक का समय आएगा राज तिलक का, तो एक वर से आप मेरे लिए चौदह साल का वनवास मांगना और दूसरे बाण से भरत के लिए चौदह साल का राज्य मांगना। अब कह के जब सुनी तो उसके प्राण पखेरु बेचारी के निकल, निकल रहे थे। इतना राम को प्यार करती थी, वो कैसे ऐसा कह सकती थी राम के लिए। लेकिन यही है भक्तों का एकांतिक निष्ठा, यही है। आशिष्य वा पादरताम विनष्टु माम अदर्शना मर्महताम करोतु वा यथा तथा वा विद्धातु लंपटो मत प्राणनस्तु स एव नापर। ये परम प्रेम यही है, प्रेम के ही प्रकाष्ठा है जिसको हम प्रेम करते हैं। भक्ति स्वामी सिंधु में, उज्जवल नीलमणि में कई ग्रंथों में वर्णन किया गया है। जो कहता है कि मैं तुम्हें प्रेम करता हूं, प्रेमी नहीं है, धोखेबाज है। और जो कहता है कि वो हमको ज्यादा प्यार करता है, वो हमें प्यार करता है, वो असली प्रेमी है। भक्त लोग भगवान को प्यार करते हैं, कुछ भी करने के लिए तैयार रहते हैं, कहीं भी जाना होगा जाने के लिए तैयार रहेंगे। नारायण परा सर्वे न कुतस्तम विभते स्वर्ग अपवर्ग नरकेशु यस्यापि तुल्य दर्शभी। जो नारायण परायण हैं वो भगवान के लिए कुछ भी करेंगे, उनके लिए स्वर्ग नरक सब बराबर है, कुछ भी। वो लोग कथा आप लोग जानते हो ना, नारद जी जब भगवान कृष्ण को हेडक हुआ था तो राधा रानी ने कहा कि ले जाओ धूल, भले मुझे नरक में जाऊं, लेकिन तो कैकेयी दुख तो हुआ ही होगा, लेकिन भगवान को इतना प्यार करती थी कि भगवान के इस शुभ कार्य में भगवान आते हैं, परित्राणाय साधुनाम विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि युगे युगे। तो असुरों का विनाश करना था और कैकेयी वो पात्र बनी जो कि भगवान श्री राम को सहयोग की। अब ये बताओ कैकेयी अच्छी है कि नहीं? अरे बोलो ना, हाँ या ना। अपने बेटी का नाम कैकेयी जरूर रखना, चिंता मत करो, भगवान देख रहे हैं।
तो रामस्य अयनम, ये दोनों रामायण जो है, रामायण शब्द जो है कैकेयी से ही लेना देना है। रामस्य अयनम, यदि राम का बात कैकेयी नहीं, कौशल्या जी नहीं मानती, मर जाती, कभी स्वीकार नहीं करती, लेकिन जानते थे भगवान। तो ए कैकेयी से हुआ रामायण, रामस्य अयनम, राम को वन विदाई। और दूसरा है रामाय अयनम, राम को वापिस लाना, रामाय अयनम। ये कौन किए? कौन गए थे राम को लाने के लिए? बोलो ना, कैसे भूल जाते हो? दो ही वरदान मांगे थे ना कैकेयी से, एक से कि मुझे वनवास आप दिला दो, और दूसरा भरत को राज्य। दोनों का संबंध किससे था? कैकेयी से। तो रामस्य अयनम, राम का प्रस्थान, और रामाय अयनम, राम का प्रस्थान मतलब जाना और आना, दोनों। प्रस्थान का मतलब जाना और आना दोनों हुआ। तो रामाय अयनम, तो रामायण अयनम इति रामायणम, यानी भरत का राम को लेकर के आने वाला वह कहलाता है रामायण। रामायण में वाल्मीकि जी ही वर्णन किए हैं, बल्कि आचार्य लोग कभी कहते हैं कि रामा और भगवान वाल्मीकि बड़ा पक्षपात किए हैं। राम अयन इति रामायण, राम का प्रस्थान ये रामायण है। दूसरा है रामा अयनम इति रामायणम, रामा मतलब सीता, सीता का प्रस्थान है वह भी रामायण है। एक बार तो राम वन में गए थे और दूसरे बार सीता गई थी। तो यह है रामायण। रामायण के चार अर्थ होते हैं इसमें। अब जो रामायण है, इसके जो विषय वस्तु हैं, इस रामायण में कुल मिलाकर के सात कांड हैं या कैंटो है। प्रथम है जो कहलाता है बालकांड, जिसके अंदर सतहत्तर अध्याय हैं। भगवान का जन्म, जवानी, विवाह इत्यादि है। उसके बाद है अयोध्या कांड, यह एक सौ उन्नीस अध्यायों में इसका वर्णन है अयोध्या कांड का, जिसमें राम का विवाह के बाद राज्याभिषेक की तैयारी और वनवास तक। उसके बाद आता है तीसरा अरण्य कांड, जो कि हम लोग कथा कल से, आज कल से सुनना, आज जब ये सुनना शुरू करेंगे। अरण्य कांड, अरण्य कांड में 75 चैप्टर है। चूंकि पांच ही दिन था तो मैंने सोचा कि कौन दो ही है जो जिसमें कम श्लोक है, कम अध्याय है। एक है सुंदरकांड जिसमें सिक्सटी, सिक्सटी एट श्लोक है, जो कि मैं कोरोना काल में कर दिया था। तब करें क्या, तो सबसे कम वाला जो मिला, किष्किंधा कांड भी है, लेकिन फिर मुझे दिखाई पड़ा यही अरण्य कांड, और थोड़ा उसमें अच्छा चीज भी है, शिष्यों से वार्तालाप बहुत सुंदर है, जहाँ पर अगस्त ऋषि इत्यादि का वर्णन है। तो इसमें जो अरण्य कांड है, जो हम कथा सुनेंगे, जैसा कि चक्रवर्ती प्रभु बोले कि हो पाया कि नहीं, लेकिन मैं घसीट ले जाऊंगा, चिंता मत करो। एक बार गाड़ी चल देगी, रफ्तार पकड़ लेगा तो कोई तकलीफ नहीं होगा। अभी तो फर्स्ट गियर में जा रहा है। तो दंडक वन में विराध बध, महर्षि शरभंग का वैकुंठ धाम, सीता जी का शंका, अगस्त के आश्रम पधारना, पंचवटी निवास, शूर्पणखा का नाक काटना, खरदूषण से युद्ध, खरदूषण वध, रावण को सूचना, रावण को शूर्पणखा का धिक्कार, स्वर्ग मिरण, स्वर्ग मिरण मृग मरीचि का, सीता हरण, जटायु वध, राम रावण सीता संवाद, रावण की वापसी, जटायु की मृत्यु, कबंध का वध और सौरी आश्रम, सबरी का आश्रम। तो रामायण ये अरण्य कांड है, वो शुरू होता है उत्तर प्रदेश खत्म होने के बाद वहां से। चित्रकूट जब भरत वहां पर गए थे तो, अच्छा मैं पूरा खत्म कर लेता हूं। अरण्य कांड में पचहत्तर श्लोक चैप्टर हैं, किष्किंधा कांड में सड़सठ है, सुंदर कांड में अड़सठ है, युद्ध कांड में एक सौ अट्ठाईस है और उत्तर कांड में एक सौ ग्यारह हैं। सब मिलाकर के सात सौ पैंतालीस अध्याय हैं। भगवान श्री राम जब चित्रकूट में निवास कर रहे थे, चित्रकूट दो भाग में है, बहुत थोड़ा भाग उत्तर प्रदेश में है, वहां पर हम लोगों का मंदिर बनाने हम जा रहे हैं, तीन एकड़ जमीन मिला हुआ है तो वहां पर बनाने जा रहे हैं मंदिर। और मोस्टली जो है वह है मध्य प्रदेश में, सतना।
तो भगवान श्री राम पहले उत्तर प्रदेश वाले में थे, चित्रकूट में। जब भरत जी इत्यादि आए तो उन्हें सोचा, वहां भी ऋषि मुनि लोग थे, सब था, लेकिन सोचे कि अब अयोध्या वाले जान गए मैं कहाँ पर हूं, आते ही रहेंगे। तो वहां से वे ऋषियों से आशीर्वाद लेकर के आगे बढ़े, तो गए अत्रि जी के आश्रम पर, अत्रि अनुसुईया का आश्रम पर। वहां बहुत दिन रहे और अत्रि अनुसुईया से वो बहुत कुछ ज्ञान प्राप्त किए। उसके बाद वहां से आगे बढ़े तो ये जो दंडकारण्य में प्रवेश किए। दंडकारण्य बहुत बड़ा फॉरेस्ट है, इसका नाम है दंडक आरण्य है। इसके नाम से ही आप लोग समझ सकते हैं कि है कैसा ये अरण्य। अरण्य मतलब वन और दंडक मतलब दंड देने वाला। एनीवे, इक्ष्वाकु वंश के एक राजा थे, इक्ष्वाकु वंशीय, भगवान श्री राम के ही वंश में। आ, तो वे उनके पिताजी उनको भेज दिए अध्ययन करने के लिए शुक्राचार्य के पास। शुक्राचार्य की जो पुत्री थी, क्या नाम था सर, सर देवयानी। तो देवयानी के प्रति उनको मोह उत्पन्न हो गया। जब देवयानी के प्रति मोह उत्पन्न हो गया तब शुक्राचार्य को बड़ा गुस्सा आया कि अरे ये तो मेरा शिष्य है और मेरी पुत्री उसकी बहन है, ये कैसे सोच सकता है इस विषय में। तो शुक्राचार्य तो आचार्य हैं कोई एक प्रकार के, लेकिन हैं असुरों के आचार्य। तो वे उसको दंड दिए कि तुम दानव बन जाओ। वो दंड दिए और वो दानव बन गया, इसलिए उस वन का नाम पड़ा दंडका अरण्य। चूंकि उन्होंने दंड दिया और वो दानव बन गए, इसलिए उसका नाम पड़ा दंडकारण्य। दंडकारण्य बावन हजार दो सौ किलोमीटर में फैला हुआ है। पूरे भारत में दो ही वन हैं, एक है दंडकारण्य और दूसरा है झारखंड, जो कई एक स्टेट से होकर के जाता है। दंडकारण्य पांच स्टेट से होकर जाता है, जिसमें है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र या नासिक वगैरह, छत्तीसगढ़, पहले मध्य प्रदेश कहलाता था। मध्य प्रदेश कुछ कोना है छत्तीसगढ़, और छत्तीसगढ़ में ज्यादा दंगा का है वो जहां मारकाट होता है छत्तीसगढ़ में है बस्ता, क्या बस्तक, वो पूरा एरिया दंडकारण्य है, बड़ा खूंखार एरिया, उसका वर्णन मैं कल करूंगा। आज तो समय हो रहा है, नौ बज रहे हैं ना। वहां से फिर उड़ीसा से तेलंगाना और कर्नाटक, इन पांच प्रदेशों में दंडकारण्य का समावेश है। दंडकारण्य में बहुत पवित्र नदियां हैं, कावेरी, नर्मदा इत्यादि नदियां हैं। भगवान श्री राम दंडकारण्य के चार वनों में निवास किए और चारों वन का अलग-अलग रस रासवादन किए। पहला था चित्रकूट। चित्रकूट में भगवान ऋषियों के पास जाकर करके और बहुत कुछ सीखे, बहुत कुछ सीखे। और सीखने के लिए क्या चाहिए? तद्विद्धि प्रणिपातेन परिप्रश्नेन सेवया। शांत भाव, खूंखार भाव नहीं चाहिए, तो बड़े शांत भाव से रहे। तो चित्रकूट जो है वो शांत भाव का घोतक है। जो दंडकारण्य है वह माधुर्य भाव का घोतक है, वो माधुर्य भाव का घोतक है दंडकारण्य। वहां पर भी बहुत खूंखार लोग तो थे ही, लेकिन बड़े-बड़े पहुंचे हुए ऋषि लोग भी थे, जैसे सरभंग, सुतीक्ष्ण, अगस्त मुनि, ये सब बड़े-बड़े। तो उन लोगों से भक्ति का जो अंत है, वेदांत है, भक्ति का जो अंत है, जो प्रेम है, उसको वे प्राप्त किए। तो वह था माधुर्य भाव दंडकारण्य। पंचवटी अब वहां से चले, दंडकारण्य का एक भाग, तो पंचवटी में रहे, वह जो है वो रौद्र भाव है। पहले रावण का राज था पूरा ये सब, तो पंचवटी जो है वह रौद्र, रौद्र भाव है। और किष्किंधा जो कि भय का भाव वहां पर, तो भय के चलते सुग्रीव जी वहां पर थे। तो चार वनों में भगवान श्री राम ये चौदह साल तक थे, चार चीजों को प्राप्त करते हुए। अब आते हैं अरण्य कांड पर, लेकिन नौ तो बज गया, तो अब मैं शुरू करूंगा तो आधा और करना पड़ेगा, तो इसलिए आज मैं आप लोगों को रामायण के विषय वस्तु, रामायण किसे कहते हैं, रामायण का अर्थ क्या होता है, रामायण में का इंट्रोडक्शन क्या है, क्यों रामायण, इस समय बात बताया। और कल से आरण्य कांड का कथा मैं प्रारंभ करूंगा, जिसमें कथा होगी मुनियों से। पहले तो होगा दंडकारण्य का विवरण कि दंडकारण्य है कैसा, उसमें क्या क्या चीजें, भगवान श्री राम लक्ष्मण सीता क्या क्या देखे। उसके बाद मुनियों से मिलना, और वैसे मुनियों से जो मर चुके थे उन लोगों से भगवान राम मिले। वे लोग आकर के प्रार्थना किए और मुनियों के हड्डियों को देखकर जो पहाड़ के समान था, राम के हृदय में बहुत दुख हुआ। उसके बाद विराध जो राक्षस था, विराध, राध मतलब प्रेम और विराध मतलब विगत राध इति विराध, विगत मतलब नहीं है, राध जिसमें किसी के प्रति प्रेम नहीं है, जो क्रूर है वह कहलाता है विराध। और दूसरा विराध का अर्थ होता है विशेष राध, जिसमें सबसे ज्यादा प्रेम हो। तो उस विराध में सबसे ज्यादा प्रेम था भगवान के प्रति, वो भी दिखाया जाएगा। शुरू में विराध कैसे था और अंत में विराध कैसे हुआ। विराध कोई समान नहीं था, विराध नारद जी का गुरु भाई था, यह गंधर्व था। खैर वो कथा मैं कल बताऊंगा, जिनका नाम था तुमरू। नारद जी और विराध ये दो बड़े ही सुंदर बजाने वाले थे, वीणा वादक थे, और दोनों को श्राप हुआ। नारद जी को श्राप हुआ तो दासी पुत्र बने, और विराध को श्राप हुआ तो राक्षस बने। और दोनों का कारण भी क्या था, और वो था ब्रह्मा जी का तिरस्कार, ध्यान न देना, कथा में ध्यान न देना ये बड़ा खतरनाक चीज है। ये दोनों कथा में ध्यान नहीं दे रहे थे। तो एनीवे वो सब कथाएं मैं कल सुनूंगा। विराध का वध, उसके बाद सर्भंग ऋषि जो कि स्वर्ग को त्याग कर करके और भगवान को स्वीकार किए हैं, उसका वर्णन होगा। उसके बाद सुतीक्ष्ण कथा, सु मतलब बहुत सुंदर और तीक्ष्ण मतलब अच्छा, सुंदर और अच्छा बुद्धि वाला। अच्छा बुद्धि बहुत लोगों के पास है, लेकिन उसका प्रयोग नहीं कर पाते हैं लोग। साइंटिस्ट के पास अच्छा बुद्धि है, वो वो लोग तीक्ष्ण बुद्धि वाले हैं, लेकिन बम बनाते हैं।
जो संहार करने वाले, बड़ा बुद्धि है उनका, बम बनाते हैं। अब एक बना दिए मोबाइल, देखो कितने लोगों का संहार हो रहा है इससे। कोई बाप माँ को ही नहीं मानता है, सबसे बाप माँ तो सबसे बड़ी यही है। लेकिन सुतीक्ष्ण मतलब वह तीक्ष्ण बुद्धि जो दूसरों का कल्याण करे। उनका जो कि अगस्त मुनि के वे शिष्य हैं, और भगवान श्री राम से माता सीता का निरपराधियों को न मारने के लिए प्रार्थना, और अंततः अन्य ऋषियों से मिलते मिलते अंततः अगस्त मुनि के आश्रम, पंच सरोवर अगस्त मुनि आश्रम, वहां तक हम लोग कथा कल अगस्त मुनि तक हम पहुंचा देंगे, तो वहां तक कथा कल होगी। धन्यवाद। Hare Krishna. किसी को प्रश्न है तो आप लोग थोड़ा पूछ सकते हैं, दस मिनट दे दूंगा थोड़ा।
Hare Krishna. किसी भक्त का कोई प्रश्न है?
Hare Krishna. Thank you very much Prabhu ji. Hare Krishna Hare Krishna. हाँ हरे
अरे प्रसाद है कहाँ है, जल्दी भाग कर रहे हो। कुछ लोग तो हैं लास्ट में आते हैं, बल्कि कल से दरवाजा बंद कर दो।
Hare Krishna
Hare Krishna, कृपया करके बैठिए, प्रसाद चालू नहीं होगा।
Hare Krishna. प्रभु जी, ये कैकेयी के बारे में आप बता रहे थे, तो एक तो समझते हैं हम कि कैकेयी ने कैसे राम को मदद किया उनके लीला में। दूसरा एक है कि वो जो प्रसंग आता है कि उन्होंने मंथरा से सुना वगैरह वो, तो ये क्या फिर कल्प भेद के जैसे हम समझते हैं कि कैसे है?
नहीं, दोनों में कोई अंतर नहीं है। दोनों में अंतर क्या है? उन्होंने तो कह तो दिया था कि मैं ये काम करूंगी, लेकिन मंथरा कराने वाली मिल गई, बुद्धि खराब करने वाली। वचन तो दे दिया था, लेकिन प्यार था ना राम के प्रति, वो निकल नहीं रहा था, तो मंथरा ने कोई ऐसा काम किया, निकाल दिया, क्लियर कर दिया, चलो। कभी कभी आज के समावेश में कभी कभी पति पत्नी में गड़बड़ होता है, डिवोर्स लेते हैं, तो आप देखना दो में से एक दुखी जरूर होता है, चाहे पत्नी दुखी होगी चाहे पति दुख होगा। लेकिन कुछ ऐसा चीज आ जाता है कि जिसको दुख होता है डिवोर्स नहीं होना चाहिए, वो कहता है कि अच्छा है डिवोर्स ले लेते हैं। कुछ परिस्थितियां आ जाती है, या वो पति कभी कुछ बोल देता है ऐसा, या पत्नी कुछ बोल देती है, जो तो बचा खुचा था खत्म हो गया। तो उस रूप से मंथरा हो जो बचा खुचा प्यार था, वचन तो दे देती, लेकिन कहना और करना में अंतर होता है ना, कर नहीं पा रही थी, वचन तो दे देती, वचन पालन जरूर करना चाहती थी राम की प्रसन्नता के लिए, लेकिन मंथरा सहयोग किया। तो मंथरा भी खराब नहीं है, सहयोग किया है। रामलीला में सब लोग, सब पात्र जितने हैं सब अपना अपना काम किए हैं। हम लोगों से हम अच्छे ही हैं, चाहे रावण हो चाहे कोई हो, हम लोग तो अच्छे हैं। हम लोग तो मंथरागिरी करते हैं अपने सेंस ग्रेटिफिकेशन के लिए, वो तो मंथरागिरी की भगवान की सेवा के लिए, तो वो मंथरागिरी बल्कि अच्छा है। यस अरे
आपने जो कैकेयी के बारे में बताया कि भगवान राम प्रार्थना किए थे, तो ये सामान्य लोगों को तो ये मालूम ही नहीं है, हमको भी मालूम नहीं है, पहली बार आज सुनने को मिल रहा है। तो ऐसे जैसे पूरे भारत में क्या ऐसे जो भी रामायण से थोड़ा संबंधित ज्ञान रखते हैं उनको तो यही है कि कैकेयी ने वर मांगा था मंथरा के कहने पर। तो ये ठीक है, हम लोग भक्त हैं, जानते हैं वाल्मीकि रामायण को कि वाल्मीकि जी मेन है, तो इसमें थोड़ा कंट्रोवर्सी नहीं हो जाता है?
बिल्कुल नहीं। आचार्य गण जानते हैं भगवान के मन को। जैसे श्रीमद् भागवतम में राधा रानी कहाँ वर्णन है, लेकिन देखो रूप गोस्वामी सनातन गोस्वामी कितना वर्णन किए हैं। तो वैसे ही रामायण के बहुत से आचार्य गण हैं जो कि जानते हैं। इनफैक्ट एक डिवोटी है विद्वान गौरांग प्रभु, एक रामायण का कमेंट्री है जिस पर प्रभुपाद ने कहा था कि लिखने के लिए, तो विद्वान Gauranga is working on that Ramayan commentary पर। I think Balkand का वो कर दिया, कहाँ तक पहुँच गया चिंता, अरण्यकांड तक, अरण्यकांड तक पहुँच गया है। तो कमेंट्री आएगा तो बहुत कुछ पता चलेगा। तो बहुत से वैष्णव हैं रामानंदी साधु, हम लोग कहाँ संग किए हैं, हम लोग तो कल गीता भागवत पर लगते हैं ना। अयोध्या में मैं सुना था बहुत पहले, पता है किसे मैं सुना था, आप जानते हो उस व्यक्ति को, रामायणी जी रसंदुआ वाले, उनके गुरु उनको बताए थे। एक बात यह बताए थे और बताए थे कि कैसे जो सेवरी थी वह पहले छिपकली थी और कैसे सेवरी बनी, वो कथा आएगा बताऊंगा मैं। तो ये दोनों मैं रामायणी जी से सुना था।
हाँ हनुमान जी, अरे आप तो आ गए जल्दी बहुत लंका से। हनुमान जी आ गए हैं भाई।
कमेंट है।
जहां भी कथा होगा हनुमान जी को रहना चाहिए। हाँ बोलिए। हाँ बिल्कुल दे दो भाई, कमेंट दे दो।
आ, Hare Krishna प्रभु जी, जब कई कई छोटे बच्चे थे तो उनके पिता के घर एक ऋषि आए थे और तब उसने उनका बहुत अच्छा सेवा किया और ऋषि संतुष्ट हो गए और खा पी के जब सो गए तब कई कई ने क्या किया बचपन में उसको इतना ज्ञान नहीं था। वो तवा होता है ना, उसके पीछे काले में लगा रहता है, वो सब काजल निकाला और उसी को उसके मूछ निकाला और चेहरा पर अलग-अलग पेंटिंग किया। और जब ऋषि नींद से उठे, देखा शीशे में, समझ में आया कि ये बालिका का कार्य है, तो उनको क्रोध आया, उन्होंने शाप दिया कि जैसे तुम मेरा मुँह काला करा दिए है, तुम्हारा भी मुँह काला होगा और लोग तुम्हारी निंदा करेंगे और तुम्हारे कहने से प्रभु वनवास से आएंगे। और फिर उनके माता-पिता बोले देखो महाराज ये तो बच्ची थी, आप उसको भारी शाप दिया। तो उन्होंने बोला आशीर्वाद भी देता हूँ, जिस हाथ से तुमने मेरी सेवा की है वो हाथ विजय होगा, दैवासुर संग्राम में आप साथ जाएंगे, तब उस समय आप राजा की मदद करेंगे, राजा का विजय होगा। Hare Krishna.
धन्यवाद, very good, Good point. तो ऐसे बहुत से कमेंट्री हैं, ऐसा बात बहुत छिपा हुआ चीज है जो कि आचार्य बताते हैं इस बात को। ऑल राइट, और कोई माता जी लोग साइड में? ठीक है, जय श्री राम। बोल दो, बोल दो, चलो
Hare Krishna. प्रभु जी, भरत चौदह साल प्रभु राम के बिना,
एक, एक सेकेंड। देखो हनुमान जी चाहे सभी भक्त लोग, कथा हो सकती है लेकिन सिद्धांत ढूंढना चाहिए, सिद्धांत गलत न होने पावे। जो हनुमान प्रभु कहे वो कथा है, उसमें सिद्धांत नहीं है कुछ भी। हम लोगों को सिद्धांत जाना, सिद्धांत तो बलिया चिते ना करा अलस, सिद्धांत नहीं। जो मैं कथा कहा उसमें सिद्धांत है, और सिद्धांत यह है कि भगवान के भक्त भगवान के लिए कुछ भी करने के लिए तैयार होते हैं, ये सिद्धांत है। तो कथा तो कुछ भी कह दो, लेकिन सिद्धांत होना बहुत जरूरी है। यस,
भरत, भरत महाराज, भरत प्रभु राम के विरह में चौदह साल वो उनका पादुका उन सिंहासन में, प्रभु राम के सिंहासन में रख के पूजा के उनके विरह में। लेकिन लक्ष्मण चौदह साल भगवान राम के साथ थे। तो दोनों में सेवा में देखेंगे तो ज़्यादा प्रभु भरत जी का सेवा ज़्यादा है।
ये जो चारों जो हैं ये धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के प्रतीक हैं।
धर्म के प्रतीक हैं भगवान श्री राम, अर्थ के प्रतीक हैं शत्रुघ्न, काम के प्रतीक हैं लक्ष्मण और मोक्ष के प्रतीक हैं भरत। काम तभी कंट्रोल हो सकता है जब राम हो, बिना राम के काम को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता है। तो लक्ष्मण को कंट्रोल करना इतना आसान नहीं था किसी से, केवल राम ही कंट्रोल कर सकते हैं। इसलिए राम के साथ में लक्ष्मण गए। अयोध्या नगरी, वहां पर प्रजा है भाई, राज तो चलाना है ना, और राज चलाने का पैसा चाहिए, अर्थ चाहिए, और अर्थ के प्रतीक हैं शत्रुघ्न। इसलिए भगवान श्री राम ने उनको कहाँ रखा? अयोध्या में रखा। और मोक्ष के प्रतीक हैं भरत जी। तो मोक्ष के प्रतीक मतलब डिटैचमेंट, आसक्ति ना हो। ऑफिशियली उनको चौदह, उनको राज मिल गया था ऑफिशियली, लेकिन उन्हें बैराग दिखाए। कैसा बैराग दिखाए? वैसा बैराग, वैसा बैराग जिस प्रकार से भगवान श्री राम जीवन यापन कर रहे थे, वैसा ही जीवन भरत जी कर रहे थे। अभी हम होकर के आए इस बार जब 22 तारीख को गए थे उद्घाटन में, तो हमारे भक्तों ने लेकर गया नंदी, जहाँ भरत जी का गुफा है, वो सरोवर है, कैसे विरह में रोते थे भरत जी, कैसे क्या होता था, ठीक वैसे ही थे। जिस भरत का गुण सब लोग गाए हैं। अभी दंडका बरणे वन में लक्ष्मण और राम भरत का <laughs> गुण गाते हुए रो रहे हैं, उसका वर्णन आगे आएगा। सबसे मार्मिक जो कथा है, जहां भी भरत कथा है बहुत मार्मिक है, जहां भी, क्योंकि भरत जी मोक्ष तभी प्राप्त हो सकता है जब भगवान से प्रेम हो, और भरत जी उसके प्रतीक हैं मोक्ष के। तो भगवान आए थे धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, जिसे पुरुषार्थ कहा जाता है, इसको लेकर सबको पुरुषार्थ देने के लिए आए थे भगवान राम। ठीक है, Hare Krishna.
Hare Krishna. His grace Devakinandan Prabhu की, श्रील प्रभुपाद की। तो अभी आपको अगले चार दिन का टाइम बता देते हैं। तो कल स्थान यही रहेगा, कथा यहीं से आगे कंटिन्यू होगी। कल दोपहर में एक बजे, तो साढ़े बारह बजे तक आ जाइए, कीर्तन चालू होगा। कीर्तन से हृदय शुद्ध कीजिए, फिर कथा अच्छे से प्रवेश करेगी। सोमवार और मंगलवार को शाम को सात बजे कथा प्रारंभ हो जाएगी, यहीं पे साढ़े छह बजे कीर्तन होगा। और बुधवार को
और सवा सात बजे दरवाजा बंद।
सवा सात दरवाजा बंद।
और फिर बुधवार को रामनवमी है, तो रामनवमी के दिन भी कथा यहीं पे होगी सवेरे 8 बजे। तो दर्शन लेके भगवान का सब यहाँ पे सवेरे 8 बजे आएंगे कथा सुनने के लिए। आप लोग जल्दी आएंगे तो कथा अरण्य कांड की पूरी हो पाएगी। Hare Krishna, जय श्री राम,
अचिंत्य कवर कहाँ है?
Hare Krishna. तो हम देवकीनंदन प्रभु का धन्यवाद देंगे 3 बार हरि बोल बोल के। हरि बोल, हरि बोल, हरि बोल।